दोस्तों, किसी ने बिल्कुल सही कहा है, हुनर तो सब में होता है, लेकिन किसी का छिप जाता है तो किसी का छप जाता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका नेक इन इंडिया पर। मैं हूं geeta rana. एक गांव में एक कुम्हार रहता था। वो मिट्टी के खिलौने और बर्तन बनाया करता था और उन्हें शहर जाकर बेचा करता था। उसी से उसका गुजारा चलता था। तब एक दिन उसकी पत्नी कहती है कि अब ये मिट्टी के खिलौने और बर्तन बनाना छोड़कर शहर जाकर कोई काम ढूंढ लो, वैसे भी हमारा गुजारा नहीं चलता, तो कम से कम काम करोगे तो महीने के अंत में कुछ पैसा तो आएगा। ऐसा सुनकर उस कुम्हार को भी यही लगने लगता है, लेकिन मिट्टी के खिलौने बनाने का उसको बहुत ज़्यादा शौक था। तब मजबूरी में वो शहर तो चला जाता है, लेकिन उसका मन हमेशा ही अपनी चाक और मिट्टी के खिलौनों में लगा रहता था। समय बीतता जाता है और एक दिन जिस मालिक के घर वो काम करता था उसके बेटे का जन्मदिन होता है। वो सोचता है कि बड़े-बड़े लोग आएंगे, सभी लोग महंगे-महंगे गिफ्ट लेकर आएंगे, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, तो क्यों ना मैं अपने हाथ से खिलौना बनाकर उस बच्चे को दूं। तो वो उस बच्चे के लिए बहुत ही सुंदर एक खिलौना बनाता है और उसे गिफ्ट में दे देता है। पार्टी ख़त्म होने के बाद वो बच्चा और उसके दोस्त उस खिलौने को देखते हैं तो वो बहुत खुश होते हैं। उसके बाकी दोस्त भी उस खिलौने को लेने की जिद करने लगते हैं। तब सभी लोग आपस में पूछते हैं कि ये इतना महंगा खिलौना किसने दिया। तब कोई बोलता है कि ये उस नौकर ने दिया है। सभी हैरान हो जाते हैं। बच्चों की जिद के लिए मालिक अपने नौकर को अपने पास बुलाता है और पूछता है कि आखिर तुमने इतना महंगा गिफ्ट कहाँ से लिया। तब वो कुम्हार हंसने लगता है और बोलता है कि साहब जी, ये कोई महंगा गिफ्ट नहीं है, ये खिलौना तो मैंने खुद अपने हाथों से बनाया है। मैं गांव में यही काम किया करता था, वहाँ मैं मिट्टी के खिलौने बनाता था, लेकिन उससे हमारा गुजारा नहीं चलता था, इसीलिए मैं आपके पास नौकरी करने आ गया। ये सुनकर उसका मालिक बहुत ही हैरान होता है और वो पूछता है, क्या ऐसे ही खिलौने तुम और भी बना सकते हो? तब वो कुम्हार कहता है, जी साहब, मैं और खिलौने बना सकता हूँ। तब वो उन बाकी बच्चों के लिए भी बहुत सारे खिलौने बनाकर अपने मालिक को देता है। उसका मालिक उसकी इस काम को देखकर बहुत ही खुश हो जाता है और वो सोचता है कि क्यों ना मैं खिलौनों का बिजनेस ही स्टार्ट कर दूं। तो वो अपने एक खिलौनों का बिजनेस स्टार्ट कर लेता है और उस कुम्हार को अपने यहाँ काम पर रख लेता है। उसे बहुत अच्छी तनख्वाह और रहने के लिए मकान भी देता है। ये सब पाकर कुम्हार और उसका परिवार बहुत ही खुश हुए और कुम्हार को भी अपने पसंद का काम मिल गया। तो दोस्तों, इस छोटी सी कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि इंसान के अंदर अगर हुनर हो तो कैसे भी परिस्थिति में इंसान अपने हुनर से एक बहुत अच्छा जीवन जी सकता है और जग में नाम कमा सकता है। धन्यवाद दोस्तों। I hope आज की हमारी ये स्टोरी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।